एलो दोस्तों वेलकम ओल हाँ दोस्तों 27 जून को MPNHM CHO का एक्जाम हुआ 29 जून को उन्होंने आंसर की रिलीस कर दिया और 3 जुलाइ को उन्होंने नोटिफिकेजन रिलीस किया कि आपको जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा वह बनेगा आपका नमबर नॉर्मलाइज होने के बाद अब नॉर्मलाइशन क्या होता है मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया यदि आप उसको जाना चाहते हैं तो वीडियो की लिंक में इस चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें ताकि पल-पल की सारी अप्डेट्स आपको मिलती रहें मैं आप तक हर अपडेट पहुंचाओंगा कि रिजल्ट कब आ रहा है नेक्स कांसलिंग कब हो रही है तो किम लरिफिकेशन कब से नाम होगा ठीक है नाम के साथ आपकी सिटी होगी कौन से सिटी सापने अपलाई किया है आपका सब्सक्राइब कर देख को से अब बाद अब को आपको डिपोर्ट किया जाएगा जहां भी वेकंसी खाली है यहां पर वैलिड आपको होगा कि आपको ओलीफाइब है आप लिखा है इन्होंने not qualified कहीं कोई कुछ बच्चे qualified है कुछ बच्चे non qualified है तो जैसे देख सकते हैं यह पूराना result है मैं आपको सिर्फ सैंपल दिखा रहा हूं कि कैसे आपकी answer की कैसे आपका result आएगा ताकि आपको पता चल जाए कि यहां पर आप qualified हो या qualified नहीं हो not qualified हो या qualified हो तो उसके basis पे इसके बाद आपका आगे का क्या होगा document verification होगा अब document verification कैसे होगा वह मैंने आपको मेरे लास्ट वीडियो में बता दिया कि क्या क्या document जरूरी होगा ताकि आप documents अभी से ready कर लें ताकि जैसे document verification स्टार्ट हो के पास सारे document हो और आप अपना selection complete process complete कर लें ठीक है दोस्तों document verification के बारे में जानना है तो मैं वीडियो की लेंक इस के description में दे दूंगा इस वीडियो के description में आप महां जाके देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं टोटल 3444 बच्चों का टोटल इन्होंने लिस्ट दिया था फ्यू आर कॉलिफाइड कुछ क्वालिफाइड है और कुछ नॉट कॉलिफाइड है तो यह था इस फॉर्मेट में आपका रिजल्ट आएगा तो यह मैंने आपको डीटेल्स बता दिया है थैंक्यू फॉर वाचिंग माय वीडियो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे की पलपल के सारी अप को मिलती रहें